बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री व हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा चीफ जीतन राम मांझी और विकासशील इंसान पार्टी के सुप्रीमो व नीतीश कैबिनेट में मंत्री मुकेश सहनी के मुलाकात के बाद बिहार की सियासत एक बार फिर से गर्मा गई है। एक और जहाँ बिहार में बढ़ते संक्रमण के बाद नीतीश सरकार विपक्ष के सवालों से घिरी है, वहीं अब मांझी और सहनी के मुलाकात के बाद विपक्ष कह रही है कि बिहार में NDA की नाव डगमगा रही है, मांझी और सहनी अपना समर्थन वापस ले लेंगे और महागठबंधन में शामिल हो जाएँगे। इस बीच जो बड़ा बयान सामने आया है RJD की ओर से, RJD के प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने बड़ा बयान दिया है। नीतीश कुमार से भारतीय जनता पार्टी पर कार्रवाई की मांग कर दी है। साथ ही बड़ा बयान दिया है कि NDA की नाव अब डगमगाने लगी है, मांझी और सहनी अब अपना समर्थन वापस ले लेंगे। तो इस वक्त की ये बड़ी खबर हम आपको दे रहे हैं। RJD की ओर से बड़ा बयान सामने आया है। बिहार में लगातार इन दिनों सियासी बयानबाजी जारी है। इस बीच मुकेश सहनी और जीतन राम मांझी के बीच मुलाकात को लेकर भी सियासत गर्मा गई है। RJD कह रही है कि NDA की नाव डगमगा रही है। क्या कुछ कहा है RJD के प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने, जरा सबसे पहले आप वो सुनिए।
की नैया डगमगा रही है। आदरणीय जीतन बाबू मांझी जी और श्री मुकेश सहनी जी, जो सरकार के दो छोटे दल अंग हैं, जिनके बल पर सरकार चल रही है, हम पार्टी और वीआईपी पार्टी, उनकी उपेक्षा हो रही है। कोई सलाह या सरकार के किसी निर्णय में आदरणीय मांझी जी और श्री सहनी जी को शामिल नहीं किया जाता है। लगातार इनकी उपेक्षा हो रही है, जबकि इन्हीं दोनों पार्टियों के बल पर यह सरकार चल रही है बिहार की। जिस दिन ये दोनों पतवार जब्त कर लेंगे, उसी दिन NDA की नाव बिहार में डूब जाएगी सरकार। अब ये आदरणीय जीतन बाबू मांझी जी की हम पार्टी और श्री मुकेश सहनी जी की वीआईपी पार्टी, दोनों ने कल दोनों नेताओं के बीच मुलाकात हुई है। मांझी जी और सहनी जी ने मुलाकात की है। ये मुलाकात रंग लाएगी और इसी बरसात में ये सरकार डूबेगी, ये तय है, क्योंकि जिस तरह से लगातार इनकी उपेक्षा हुई है, अब नाक के ऊपर पानी बह रहा है। इसलिए दोनों लोगों के बल पर यह सरकार टिकी है और उन्हीं का सलाह नहीं लिया जाता है। अब रंग जिस तरह से दोनों नेताओं ने दिखाना शुरू किया है, ये संकेत है कि आने वाले दिनों में बिहार में राजनीतिक भूचाल आएगी और NDA की सत्ता जाएगी।